ओमरम शिवाय जैमहाकाल बहुत लोग के प्राब्लम होते हैं भाया हमारे जो पैसे है न वो टिकते ही नहीं है या फिर हमारा जो दुकान है, हमारा व्यापार है उसमें ग्राहक नहीं आ रहे है उसमें कोई भी सामान हम लाके रखते हो भिखता ही नहीं है तो ये विडियो आपके लिए है, पूजी गुरुजी की कता से सुनके बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, क्या करना होगा, बस आपको एक सिंदूर की बिंदी अपने दर्वाजे पर, या फिर आपको अपने दुकान पर लगा देनी है, आपके यहां ग्राहक आएंगे और मातालक्ष्मी का वास जरूर होगा, लेकिन कैसे करना है बताऊंगा, उससे पहले आप विडियो को लाइक कर दे, जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है, देखो बहुत ध्यान से समझना है इस उपाय को, हमें कौन दिख रहे होंगे, ये दिख रहे हैं आपको बजरंग बली, अब बजरंग बली के पैरों की मुझे क्या चाहिए सिंदूर, अब कौन से पैर की चाहिए ये समझना, अभी तक हम क्या करते थे, लेफ्ट पैर की सिंदूर को उठाते थे, गतिमान महादेव का नाम लेक के दाहिने पैर की सिंदूर को उठानी है, और ले जाकरके आपके हाँ जो भी दुकान हो, या फिर आगर आपकी कोई शौप है, छोटी, बड़ी, कोई भी शौप है, तो उसका जो सटर होता है, या फिर उसका जो दर्वाजा होता है, उस पर आपको ले जाकरके बाला जी म नहाराज के नाम का आपको एक सिंदूर का एक बिंदी आपको लगा देना है, मन हो सूखा लगा देना, मन हो पाने वगरा मिला के गीरा लगा देना, ठीक है इतनी बा समझ में, अब जिसके यहां लक्षमी नहीं टिकती हैं, मतलक्षमी का वास नहीं होता है, तो आप अपने जहां पर पैसे रखते हैं, वहां पर भी उसी सिंदूर को ले जा करके, दाहिने पैर की सिंदूर को बाला जी के नाम से आपको लगा देना है, एक छोटी सी बिंदी, कहो के भीया, कब किया जाता है इस उपाय को, देखो, कल है बुद्धवार का दिन, तो इस उपाय को नहीं चलती, दुकान नहीं चलती, तो भी लोग आप इस उपाय को जरूर करिएगा, कोशिश की है, मैंने बहुत अच्छा आपको समझाने की विडियो पसंद आई हो, तो लाइक कर दीजे, कुछ पूछना हो नहीं समझ में, नीचे कोमें पूछें, और अगर आपको शिवाय, जाए महाकाल